Hi hello welcome to the Akrish moms. तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं अपना एंटी स्कैन शेयर करने वाली हूँ जो कि बेबी बॉय के है, और इसमें मैं डिटेल्सली बताऊँगी एंटी स्कैन क्यों करते हैं और ये ज़रूरी है। हाँ, ये बहुत ज़रूरी है, मेरा मानना है, क्योंकि बेबी में कुछ भी अगर तीसरे महीने में अबनॉर्मलिटीज़ पता चल जाता है, उस हिसाब से आप ट्रीटमेंट शुरू कर सकते हो। नहीं तो आपको दूसरा ऑप्शंस भी रहता है, क्योंकि बच्चा जब बहुत ही छोटा रहता है तो अगर उसमें कुछ ज़्यादा डिफेक्ट प्रॉब्लम रहा तो डॉक्टर आपको सजेशंस ढेर सारा दे देंगे। और करना ना करना ये आपके ऊपर पर्सनल सबका एक ओपिनियन रहता है, तो आपके ऊपर डिपेंड है। मेरा मानना है, मेरा तो ये बहुत ही ज़रूरी टेस्ट है मुझे लगता है। और ये थर्ड मंथ में करते हैं, जबकि अपना ट्वेल्व वीक्स जब कंप्लीट हो जाता है या टेन टू ट्वेल्व वीक्स के अंदर ये टेस्ट करते हैं। एक्चुअली ट्वेल्व वीक्स में करते हैं। तो इसमें मेन कॉन्सेप्ट क्या है ना, जैसे कि बच्चे के जो गले की हड्डी रहती है पीछे बैकबोन में, वहाँ पे एक लिक्विड जैसा रहता है, वो उसको मेज़र करते हैं वो कितना रहता है उससे। और जैसे कि पेरेंटल डिसीज़ेस कुछ रहता है, जैसे माँ बाप से कुछ आने वाले बीमारियाँ, तो ये सब भी इसमें पता चल जाता है। और इसमें बेबी बॉय या गर्ल भी जानना बहुत ही आसान है, क्योंकि तीसरा महीना कंप्लीट होने के बाद में बॉय या गर्ल जान सकते हैं, मगर ये सब इंडिया में बंद है तो ये डॉक्टर्स बताते नहीं हैं। तो ये वेस्ट है, आप ट्राई करके भी वेस्ट है, इसमें कुछ पता नहीं चलता है। मगर जो सोनोग्राफर रहता है उनको पता रहता है, मगर वो नहीं बताते हैं आपको, आप जितना भी ये कर लो। तो चलिए मैं अपना रिपोर्ट्स पहले दिखा। इसका कॉस्ट है थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड, मुझे तो थाउजेंड ही पड़ा था, तो अभी अगर बड़ा होगा तो एक वन हंड्रेड टू हंड्रेड ऐसा पड़ा होगा। आप अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में भी ट्रीटमेंट करा रही हैं तो वहाँ पे भी फ्री पे ये टेस्ट हो जाता है, और ये सही ये सब जगह तो फ्री आराम से ही हो जाता है। तो इसका थाउजेंड ही कॉस्ट रहता है फ्रेंड्स। तो और उससे इसका टाइमिंग कितना है, तो ये टाइमिंग फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स लगता है। ढेर सारा पानी पीना पड़ता है ये टेस्ट में तो। और आपको एक चीज़ का ख्याल रखना पड़ता है, इससे पेन कुछ भी नहीं होता है, जस्ट पेट में जले लगा, जल जैसा जो रहता है वो लगा देते हैं और स्कैन करते हैं, बस इतना ही चल। तो पहले मेरे रिपोर्ट्स में दिखाती हूँ, ये बेबी बॉय के है। आप अगर प्रेग्नेंट हो, आपको अगर कुछ जानना है तो आप इस, आपको ये यूज़फुल लग सकता है मुझे लगता है। तो यहाँ देखिए नंबर ऑफ फीटस जो है कि सिंगल है और fetal heart rate regular 162 beats per minute है। तो बहुत जनों का मानना है 162 बीट्स पर मिनट लड़की होती है, मगर ये मेरे बॉय का है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो फीटल प्रेजेंटेशन आप देख सकते हो, ये ब्रीच है और फीटल मूवमेंट्स गुड है और प्लेसेंटा पोजीशन जो कि posterior upper and mid segment है। और यहाँ देखिए प्लेसेंटल मैच्योरिटी ग्रेड ज़ीरो है। और यहाँ जो फ्लूइड रहता है वो नॉर्मल ही है। Expect delivery date twenty eight ten two thousand twenty two को दिया गया है। और यहाँ पे जो स्कैन कराई थी उस हिसाब से फिफ्टीन वीक्स ज़ीरो डेज़ की प्रेगनेंसी है। यहाँ पे मेरा लेट हो गया था, मगर यहाँ टेन टू ट्वेल्व वीक्स के अंदर ही ये करवाना था, मैं थोड़ा लेट करवाई थी। तो ये कार्वेक्स क्या कि फोर पॉइंट वन सेंटीमीटर्स का है। और ये देखिए न्यूकल फोल्ड थिकनेस, यही मेन है कॉन्सेप्ट यहाँ पे, इसके लिए ही ये टेस्ट करते हैं। तो three M M normal for इसके बेबी के हिसाब से, फीटल का एज के हिसाब से ये थ्री एम एम नॉर्मल ही है। और फीटल बायोमेट्री जो है यहाँ देख सकते हो, B P D measure thirty one point four M M है, corresponding to fifteen weeks five days की है। और H C measure one fourteen M M corresponding to fifteen weeks three days है। और यहाँ A C measures ninety M M corresponding to fifteen weeks one day. तो F L measure sixteen point three M M fourteen weeks five days की प्रेगनेंसी है। और C R L measures eighty six point three M M corresponding to fourteen weeks three days pregnancy. तो ये देखिए nasal bone and stomach bubble visible और नॉर्मल डिटेक्स, ये पूरा ही इस हिसाब से नॉर्मल ही है, आप देख सकते हो। तो इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं था, नहीं था तो प्रॉब्लम वो अच्छी बात है, मगर अगर प्रॉब्लम होगा तो वो बहुत ही प्रॉब्लम की बात होती है। तो उसीलिए अगर नहीं प्रॉब्लम निकला, मैं तो चाहती हूँ सबका ही ना प्रॉब्लम निकले। तो ये देखिए ये न्यूकल फोल्ड है जो कि ऐसे मेज़र करते हैं इसमें। और ये देखिए बेबी चारों एंगल से बेबी का फोटो ये लोग लिए हैं। बेबी तो बहुत ही छोटा था ना, तो उस हिसाब से ये लोग अपना जो भी उनको जितना देखना होता है उस हिसाब से वो अपना फ़ोटोज़ ले लेते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ स्पाइन है ये, यहाँ लेग्स देखिए, बेबी के लेग्स हैं। तो ये अपना टेस्ट इस तरह ले लेते हैं। तो मुझे तो लगता है ये बहुत ही यूज़फुल रहता है। आप अगर प्रेग्नेंट हो तो third month, fifth month, seven month, ये तीनों स्कैन प्लीज़ करवा लीजिए। अगर कुछ प्रॉब्लम रहा सेवेंथ मंथ अगर स्किप कर देंगे कोई बात नहीं है, मगर थर्ड और फिफ्थ मंथ का स्कैन जो होता है बहुत ही ज़रूरी होता है। मेरा रिक्वेस्ट क्या है ना, आप अगर करवा लेंगे आपको तभी कुछ पता चल जाता है। हर बेबी अच्छा होना चाहिए। और एक फ्रेंड्स, आप बहुत ही पॉजिटिव थिंक करिए और हेल्दी खाना ये सब खाइए, ताकि बेबी बहुत ही हेल्दी हो। तो अगर आप हेल्दी रहेंगी तो बेबी ऑब्वियसली हेल्दी रहेगा, तो बेबी को कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, आप लोग अपना केयर लीजिए, आप अपना केयर लेंगी तो बेबी ऑटोमेटिक अच्छा ही रहेगा। ओके फ्रेंड्स, मुझे लगता है ये वीडियो आपको बहुत ही यूज़फुल होगा। वीडियो अगर यूज़फुल लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अपने दूसरा वीडियो में। Till then bye, take care.